दोस्तों post matric scholarship को लेकर एक काफ़ी अच्छी अपडेट निकल के आ रही है, क्योंकि काफ़ी सारे स्टूडेंट का हमने कमेंट देखा है कि सर हमने इसके लिए आवेदन किया है, मेरा पैसा अभी तक नहीं मिल रहा है। काफ़ी सारे ऐसे छात्र छात्राएं हैं जो BC EBC वाले हैं, जिनका आपको पता होगा अभी 22-23 के लिए जिन्होंने नामांकन लिया है उनका भी अभी तक आवेदन प्रक्रिया शुरू नहीं हुआ है। और यहाँ पर पोर्टल पे हमेशा एक ही बात लिखा रहता है कि BC EBC student are requested to wait for their portal to be opened, यानी आपको कह रहा है कि इंतज़ार करें, आपके लिए पोर्टल खोला जाएगा। तो यहाँ पर एक नई अपडेट आई है जिसके बारे में हम सारी जानकारी समझेंगे कि क्या रीज़न है, क्यों नहीं आप लोगों के लिए पोर्टल खोला जा रहा है। यहाँ पर देखेंगे एक न्यूज़पेपर के माध्यम से इसकी जानकारी दी गई है, जिसमें क्लियर बताया जा रहा है कि छात्रवृत्ति नहीं दिए जाने के मामले पर केंद्र राज्य से जवाब तलब, यानी इसकी जानकारी जो है केंद्र सरकार राज्य सरकार से मांग रही है कि आप पैसा क्यों नहीं दे रहे हैं। क्योंकि आपको पता होगा, यहाँ पर पहले समझिए कि ये जो post matric scholarship जो आपको दिए जा रहे हैं, ये स्कॉलरशिप स्कीम क्या है और किनको इसका लाभ मिलता है। तो देखिए, इससे पहले आपने जाना होगा या आपने इससे पहले कभी आवेदन जरूर किया होगा कि post matric scholarship का जो लाभ होता था वो केंद्र सरकार के जो Website होते थे NSP national scholarship portal, जिसके माध्यम से लिए जाते थे, जिस पे क्या होता था कि ऑल इंडिया के कैंडिडेट आवेदन करते थे, चाहे वो किसी भी कैटेगरी से आते हैं। लेकिन राज्य सरकार ने क्या की कि केंद्र सरकार के पोर्टल से एक अपना खुद का पोर्टल बनाया, जो पोर्टल अभी आप ये देख पा रहे होंगे, जिनका नाम इन्होंने post matric scholarship portal रखा। अब उसके बारे में ही बताया जा रहा है कि ये पोर्टल क्या है और क्या कुछ मामला है, ये समझिए। देखिए, ये पोर्टल ये है कि जो कैंडिडेट मैट्रिक उत्तीर्ण कर लेते हैं, यहाँ पे क्लियर भी बताया जा रहा है कि मैट्रिक के बाद जो कैंडिडेट कॉलेज या जो भी यूनिवर्सिटी में दाखिला करवाते हैं उसके लिए इसकी राशि आपको दी जाती है। इसके लिए देखिए पटना हाईकोर्ट ने इसको लेकर जवाब मांगा है। हो सकता है कोई स्टूडेंट ने इसको लेकर क्लेम किया होगा, अनुसूचित जाति का यहाँ पर मामला दर्ज हुआ है, तो अनुसूचित जाति के कोई छात्र छात्राओं का हो सकता है post matric scholarship का पैसा या तो पुराने सेशन वाला नहीं गया हो, नए सेशन का तो अभी आवेदन ही हो रहा है तो नए सेशन का मामला हो नहीं सकता है, तो ये पुराने सेशन के लिए ही पैसा उनके पास अभी तक नहीं पहुंचा, तो इसके लिए कोर्ट ने इनसे जो है जवाब मांगा है कि भाई क्यों आप पैसा नहीं दे रहे हैं, इसकी रीज़न बताएं। और इसकी जो सुनवाई है यहाँ पर बताया जा रहा है कि आपको 6 सप्ताह के भीतर ही आपको जवाब देना है कि इसका रीज़न बताइए, पैसा क्यों नहीं जा रहा है। इसका हालांकि अगली सुनवाई आज के डेट यानी 23 मार्च है, 23 मार्च को अगली सुनवाई है, जिसमें post matric scholarship का जो पैसा नहीं मिल रहा है उसकी जवाब आपको मिलेगी। तो यहाँ पर एक चीज़ क्लियर हो जाइए कि यहाँ पर जो SC ST का आवेदन हो रही है तो यहाँ पर SC ST वाले का भी अभी तक पैसा नहीं जा रहा है, जिस कारण से यहाँ पर post matric scholarship को लेकर एक लेटर आपने देखा होगा, अभी हमने आप भी दिखाया, इसको लेकर जवाब मांगा जा रहा है कोर्ट के द्वारा। तो यहाँ पर रीज़न यही है कि जो कैंडिडेट का अभी तक आवेदन BC EBC का नहीं हो रहा, सरकार के पास हो सकता है इसके लिए बजट ना हो, ये कैंडिडेट के लिए अभी फ़िलहाल पोर्टल खोले, क्योंकि देखिए आवेदन लेने से नहीं होता, आवेदन लेने के बाद उनको पैसा भी देना होता है। फिलहाल अभी आपने मामला देखा कि SC वाले जो छात्र छात्राएं हैं बहुत सारे का हो सकता है पैसा नहीं गया हो, जिस कारण से इससे जवाब मांगा गया। तो आने वाले दिनों में हो सकता है BC EBC के लिए पोर्टल खोला जाए, जब तक सरकार के पास बजट ना आ जाए। तो अगली इसकी सुनवाई मार्च महीने में है। अभी फ़िलहाल काफ़ी लंबा समय दिया गया, इतना लंबा समय नहीं दिया जाना चाहिए था, लेकिन मार्च में इसकी अगली सुनवाई होगी, उसमें क्लियर पता चलेगा कि रीज़न क्या है। सरकार के पास हो सकता है कि बजट ना हो या बजट से अधिक सरकार ने पैसा दे दिया हो छात्र छात्राओं का, जिस कारण से भी काफ़ी सारे स्टूडेंट का पैसा नहीं जा रहा है, ये भी हो सकता है। तो आने वाले दिनों में इसकी खुलासा होगी, जब इनका अगली सुनवाई होगी उसमें इसकी जानकारी आपको मिल जाएगी। आपको बता दें कई सारे स्टूडेंट का हमने कमेंट देखा है कि आप नए आवेदन नहीं ले रहे, उसके लिए कोई दिक्कत नहीं है। जो कैंडिडेट अगर मान लीजिए पहले से ही, जैसे पार्ट 1 में इससे पहले थे लेकिन वो पार्ट 2 में आ गए हैं, उसका रिन्यूअल के लिए भी यहाँ पर आवेदन नहीं हो रहा है, तो ये भी सोचने वाली बात है। काफ़ी जो है ये मुद्दा गंभीर है और स्टूडेंट का लगातार कमेंट आ रहा है कि इस कारण से हम बिहार पोस्ट मैट्रिक पे भी इसका लाभ नहीं ले रहे हैं और साथ ही NSP पे भी हम इसका लाभ नहीं ले रहे हैं, तो अब क्या करें। भाई मेरे, अभी भी आपको इंतज़ार करना है। नेशनल स्कॉलरशिप पोर्टल जो है, अब आप आवेदन करेंगे तो आपको पैसा मिलेगा ही नहीं, क्योंकि नेशनल स्कॉलरशिप पोर्टल से इसको अलग किया गया है, तो ये आपके लिए प्रॉपर बनाया गया है। थोड़ा सा इंतज़ार करिए, हो सके पोर्टल खोलना तो तय है, लेकिन समय लगे, जब तक समय लगे इसकी जानकारी अभी तक तो कोई ऑफिशियल नोटिफिकेशन या कोई न्यूज़ पेपर के माध्यम से भी नहीं दे रही है। इसको लेकर विभाग को हमने ट्वीट किया है, जैसे ही इसकी जानकारी मिलती है कि BC EBC को कब से आपका आवेदन होगा, जिसकी जानकारी आएगी, या मेल के माध्यम से भी हमने मेल किया है, तो इसकी जानकारी जैसे ही आएगी उसकी जानकारी हम आगे अपडेट करेंगे। लेकिन इतना है कि अभी समय आपको लग सकता है BC EBC वालों के लिए, जब तक इसकी जो पुष्टि नहीं होगी कि क्या रीज़न है, पैसा का क्या मामला है, इसका बजट का क्या मामला है, वो जैसे ही खुलासा इसका होगा फिर आपके लिए भी आवेदन प्रक्रिया हो सके शुरू किया जा सके। कई सारे स्टूडेंट का हमने ये भी कमेंट देखा है कि उनका कहना है कि क्या इस बार हमारा आवेदन प्रक्रिया नहीं होगा, हम BC EBC के हैं। तो ऐसा अभी देखिए कहना नामुमकिन है, क्योंकि जब तक ऑफिशियल नोटिफिकेशन नहीं आ जाता कि इस बार हो सके कि आपका आवेदन नहीं लेने के कगार पे भी हो सकती है सरकार, क्योंकि सरकार के पास जब तक आगे से बजट नहीं आएगा फिर स्टूडेंट के पास पैसा कैसे प्रोवाइड करेगी। तो ये देखिए 23 मार्च को इसकी खुलासा होगी, तो उसकी जानकारी हम आपको आगे अपडेट करेंगे। आप चैनल के साथ बने रहें, हर अपडेट आपके लिए हम समय पे प्रोवाइड किया करते हैं। चैनल को सब्सक्राइब करिए, साथ ही छोटी बड़ी अपडेट के लिए आप हमारे साथ टेलीग्राम चैनल से जुड़िए, जहां पर आने वाली हर एक छोटी छोटी जानकारी को हम Telegram Group पे ही साझा कर देते हैं। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।